लोकतांत्रिक देश में सबसे बड़ी ताकत होती है जन्ता और उस जन्ता के नुमाइंदे यहां वैटते हैं यह है हमारी संसद संसद में बैटकर जन कल्यानकारी योजनाओं और कानूनों को बनाया जाता है जो देशवासियों को उन्नती की ओर ले जाए लेकिन अक्सर देखने में आ रहा है कि हमारे देश के जनपरती निदी इमानदारी से जनता की सेवा नहीं कर रहे हैं बलकि अपने निजी स्वारतों में लिप्त हैं इन नेताओं और मंत्रियों को बेनकाब करने की जिम्मेदारी मीडिया की है लेकिन आजकल का मीडिया भी पूरी तरह से सत्ताधारी दलों, पूंजी पतियों और सरमायादार लोगों के चंगुल में फस चुका है सरोकार मीडिया ने तै किया है कि जन सरोकार प्रोग्राम के तहट हम देश और समाच की उन समस्याओं को उठाएंगे जन से जनता का सीधा सरोकार है हम नेताओं को उनके सही मकसद की याद भी दिलाएंगे और उनको राइट हित में कारपाली का नियापाली का विदाई का और पत्रकारिता का इस्तेमाल कैसे हो ये भी बताने का प्रियास करेंगे हमारी देश वासियों से अपील है कि वे इस प्रोग्राम को मजबूत और कामियाब बनाने के लिए हमारे वाटसेप नंबर 9540297770 पर अपने सुझाओ प्रेशित करें धन्यवाद हलो जै जोहार जै जोहार हाँ सोहन साथ जल जंगल जमीन को लेके आदिवासियों के उपर जिस तरह से सारी सरकारों ने अपने प्रभाव का इस्तेमाल किया है और खास तोर से आप आदिवासियों के बहुत बड़े नेता हैं तो उनके गल्यान के लिए क्या संगर्श आप कर रहे हैं और उसकी समस्या का समदान कैसे होगा कि आदिवासियों की जमीने ना चीनी जाएं जल जंगल जमीन जोहार संगर्शाने अधिकार दिये हैं उनके समिदान में जो हमें अधिकार प्राफ्त हैं आ अदिवासि भाईयों को उन अधिकारों को जोहां सरकार ना छीन पाए और उनको भी मुक्षदारा में आगे उन्नती उतरक्ती करने का मौका मिले और में समस्या क्या है एक मात्रा अधार है तो यहां पाटवी अंसुची चेतर है पाटवी अंसुची चेतर का नियम बना करके उसको पड़ाई से पालन करें और जो भी प्रसासनिक अधिकारी या कोई भी हो गुल्यम का पालन ने करता है उसके लिए डंदात्मक कारवाई का भी प्रावधान उसमें समय हो तो निश्चेतर से सारी समस्या का समदान यह की यह पर हो जाएदा और दूसरा करने की जब्लतन नई सर बिलकुल सही कह रहे है हैं आप क्योंकि पांचवी आनि सूची में जो अधिकार प्राप्त है आदिवासियों और उनके छेत्र को जल जंगल जमीन को उसका सही से क्रियानवयन नहीं हो रहा है और अधिकारी जो है मन्सरियों से और ओद्व के घरानों से मिली भगत करके जो है आदिवासियों का दोहन करते हैं तो आप सही कह रहे हुए दंडात्मर कारवाई हो तो उसके लिए आप सरकारों पे और केंज सरकार पे और राज़पाल लोगों के उपर और राच्पती से आप किस तरह की आप एक्छा करेंगे की को्ट में जाएंगे या आंदोलन करेंगे. अदिवाशी रूपपे इकम्जोर है. सब्सक्राइब करना चाहे आप जैसा वेक्ति और आधिवासियों को एक जुट करके अगर अपने अधिकारों के लिए सुप्रीम कोर्ट में लड़े और उसको जो है कोई वकील बड़ा दिल्ली का पैसे ले लिए बिना भी जो है उसकी रिट अगर लगाए तो क्या आप उसमें सहयोग करेंगे आगे आएंगे बिल्कुल बिल्कुल करेंगे वो तो कई विशा है यह वीशा हैं यह ड़न वाला जमिन नहीं तो कोई भी आदमी रोज रोज से आख्या अंदोला में खड़ा नहीं हो सकता नहीं उसमें भी जी रोजी रोटी को प्रस्ण रहा जाता है बिल्कुल तो यह है कि उत्मा हम लंबा लड़ाई लड़ने सब आचा लड़ेंगे तो सुने को किसों सुनाइंगे तरकार को कर दो पना जिस तरह से इस तरह में भी यह प्रावधान होना चाहिए कि डंड का प्रावधान चीज़ इसको आइसा करने से इसमें ये प्राधान है इसमें इसमें पर दान मतलडा विसरा से जब तक वहां उनके ओपर ना हो होगा नियम ना बने प्रसुड़ान के शनरे को अधुड़ करहिगा अचैसर एक सवाल और कि आदिवासियों के बहुत बले-बले नेता हैं और आप उनमें से प्रमुक हैं लेकिन आदिवासी नेताओं को कांग्रेज, भारती जनता पार्टी और अन्य पार्टियां अपनी तरफ ले लेती हैं इसलिए क्या आदिवासियों की एकता जो है छिन भीन ओ जाती है वो एक गलत है उसके खिलापत में लड़ा जी सही है पार्टी में रह करके पार्टी फोरां से हट करके समाज ही और प्रदेश में जहां जहां भी गलत हुआ है मैं उसके लिए वाजू था इसलिए हमको दुबारतिक अब प्रयास कर रहे हैं मैं जहां से वापस जहां से मैं हटा हूँ हाट जाने का प्रश्ण ही नहीं होता है अगातार प्रयास में हैं और बेजेपी ने हसर देख लिया कि उसका क्या अवकात हो गई जब मैं पाइटी को छोड़ दिया उसका हसर देख लिए अचा रहे हैं मतलब के लिए आपको चाहरे है क्यूंकि आपके जैसा जनादार वाला सामाजिक नेता और आधिवासियों मसीया उनकी लडाई लडने वाला आदमी उनको कोई दूसरा नहीं मिल रहा है उनका जनादार किसागी है वो आदिवासियों के हितों के लिए आपको अपनी तरफ नहीं कीच रहे हैं बीजेपी और कांग्रेस वो अपने हित के नहीं कीच रहे हैं सर मेरा एक सवाल और मेरा सवाल यह है कि देश में जो है आदिवासियों के छेत्र जो है करीब 15% पापूलेशन है और 36 गल मद्परदेश, राजिस्तान, महाराष्ट और उड़ीसा और जहारखंड जैसे राजियों में प्रमुक्ता से आदिवासी होते हैं और उनकी सीटे हैं तो क्या सारे आदिवासी नेता एक मंच पे आके आप जैसे लोगों के नेत्रेत्व में एक जुट हों और यह अपनी लड़ाई और पांच्वी अनियुसूची में दंडात्मत कारवाई के लिए ये विवस्ता करने के लिए सुप्रीम कोर्ट और महामहीम राष्ट पती त कि सारे लोग पहले तो समाज की इस्व को ले करके बहुत आगे आगे आए जी और समाज ने उनको वेज भी दिया चुना जिता करके जी सब्सक्राइब पार्टी से टिकट लाया लेकिन उसी बेस पी चुना जिताया जी लेकिन जैसे पढ़ पाये तो वो सारे विशाई को तो वहां पर पूछ देखा लोगों के अधिकार का भी और वन अधिकार करें तो यह चाहिए वन अधिकार से लेकार ना में जो सवुधानी का अधिकार है उसको अभल हो रहा है तो वहां ने एक उनके विताश के कासा के पीरण जाद रिख गुआ एक्दम सही करें तुरें अच्छा काम करें तो बहुत अच्छे काम करें प्योंकर वह और अपना खुद गाई लाइड बनाते हैं वहां के लोगों के शित को देखकर बनाते हैं लेकिन यहां जो भी नेस्टनल पार्टी है वो अपने यहां इस्थानी इस्थार पे उसका कोई यह नहीं बनता बलके वो पूरा राष्टे इस्थार पे बनता है अब उसी को फालो क स्क्रिप्स को दार्ण हो वहां के लोगों की कल्टर के हिसाब से वहां का जो है नियम काइदेश विकास के जो जो ढ़नना है नियम काइदेन दना है उसी यहां बनना चाहिए ओसे रिए अधिवासी नेता हैं आप बहुत और वह शाली आप किसी आधिवासी पार्टी में अधिवासी नेता हैं तो कि आप किसी पार्टी में जाएंगे कि अपने अलग पार्टी बनाएंगे कि यहां तो हम अपने जो समाज के लोग बटे हुए है अधिवासी नेताओं के साथ मिलके और उनके हिसाब से अधिवासी समाज के लिए है वो एक साथ आने को तयार हैं तो आप क्या कोशिश में साथ देंगे अधिवासी में मान रहा हूं वहां के जो अधार कर वहां के लोगों के रहांसान के साथ से अधिवासी समाज में अधिवासी समाज में से सारे मेरे बले रहनुमा सकते हैं नहीं इसके लिए हम तो बिलकुल परियास कता हैς अधि कोहीं के लिए कोई हमो को सयोग करना चाहते हैं हप जित्रमे उसके लिए हमको कहीं असा नहीं कि कोई परहच्की नहीं उसके साथ हम नी जाएंगे उनके साथ नहीं बैचेंगे आखिर लगभग सभी का विचारधारा यह है सभी ही समस्या यह है जी यह है कि छेत्र अलग-अलग होने के करार वहां के भवगोलिक और अन्य परिसिति के वजे से अलग- यह है तो वहां कि जो पिए है जैसे इमने वहां का जो है इस्टोन का जो यह है हमारे है जो है यह है लो यह तो वह हमस्माने नीटी बनाएगा, मरे हमस्पना नीटी नीटी. और दे रहा है तो लोगों में एक उनके परति जो सोच है गलब हो गया कि देखिए तुमाज में आते हैं समाज में अपना जना भारवर है करके पौर्टी में चले जा इसी बीए पार्टी में आते हैं ऐसा लोगों का यह बन जाता है कि अभी है अभी पार्टी को ख्याग निदा है लेकिन उपार्टी से अलग ने क्याग बारा है इसलिए उसके साथ हमारी ने जूट पर हैं अभी हम तो कह रहें कि यहां के जीतने भी दर हैं जी तो आन्न गुमार्ण अच्छा सर एक सवाल और 36 गड़ के पहले मुखमंत्री अजीद जोगी जोगी अब इस दुनिया में नहीं है उनसे आपके अच्छे संबंद थे तो अमिद जोगी से वैसे मदूर संबंद नहीं है ऐसा क्यों नहीं देखिये वो तो अजीद जोगी के साथ भी हमारा संबंद था उन्होंने भी बहुत हमको प्रयाग कि वहाई उसमें चप्ति उजगत कर देंगे सिनेर जुनिया को छोड़ करके आपको एंपर जोड़ कर लेकिन उनका हमारा विचार भारा नहीं मिल सकता है थे हम बहुत आप मिश्वाग्स वहाँ उन्हें सभी प्रकार का बोर्फा था अलब प्रता यह सब हम निकर सकते अब वो तो ट्राइबल हूं कहा लेकिन उसका तो सही जी ट्राइबल का नामुनिस्टान ने प्रूस ना हमारे संस्रिती से उसके ट्राइबल संस्रिती से मिलता है ना पंक सब्सक्राइबल को ट्राइबल के साथी वर्भी हक्ति है लेकिन अभी तूछता जो जाती का विवाद है नंद कुमार बगेल साहब जो मुखमंत्री भूपेज बगेल के पिता जी है उनका कहना है कि आदिवासियों की जमीन जो यूपी और बियार के लोगों ने महाराठ क लोगों ने आके आदिवासी महिलाओं से शादी करके जमीन हड़पी है या अपने नाम की है उनकी जमीन जो आदिवासी समाज को वापस दिलाई जाए और जो और दोगे घरानों को जमीन देती है सरकार अदिवरण करके उसको भी वापस करे तो इस बात को आप किस नजरि ऐसे बुजूर्ग है लेकिन यह तरह को ब्रामाड को वीरोद करता है कि इस ब्रामाड वापस दो पूरा जितने ब्रामाड लागी उसके अंदर जाओके से लेकर के पुरा तरला सबस्टों गेर लेकर है वही लोग वही उनका सलाक्वा तो यही उनका जो आओ सजी तो आइ बाप पूच कहें, बेटा कूच करें, आज अधि ये करता है, इसे को आप अपने पूत्रे को बलो ना, श्रीयन को, जिवाई आप अधिगरान नहीं कर सकते हैं, जमील, जी, उनको बोले, उनको समया, वोगी अधिगरान कर रहा है, फार्प्रेटों को दे रहा है, जी, अधि में जो मामला हुआ, जी, हाला, अभी इन ग्रामिल लोगों के उपर जो है, पोर्त ने, वहां के जो स्यार्प्यक वालों ने, बुली बर्था दिया, बुली तईधानी का अधिकार का बात कर रहे थे, जी, वहां केम खुल दे, तो केम का विरोथ के भाई की भाई, ये पां एफ ट्रावारा शार्य थाना हो चाहिए, और भी कोईबी जी, आप नहीं कर सकते, जस्ता कि लांशबा के तम जी, जी, उहां पर कभी भी ग्रामिल अनमती नहीं, कई जगा जगा घरम्वा का ले रह तो फरजी ले रहे हुँ, जजि अभी किन दो का जो है तेरा नंबर डि पूरा फर्जी पाया तो मुखमंत्री पे मुकदमा मत है यह 400 पीसी का करेगा कौन 400 पीसी का देखे ताल में तला कांड है जब बीजेपी की सासंकाल में हुआ जिए तरीवान बहुतर जो है क्यार्पिया पोगेरा के फोर्स है उस लख लेगे और उसके जो गुशे में आकर कि पूरे फोर्स नहें वहां के पूरे गाउं के घाउं को पूरा जला इथा जी अब आरोप लगाए कि एक नख्ष लाइटों में जलाया जिस का इस लिए जात में ये इस लोग जो बतायते हैं इस लिए बटाय थे लिए बटाय वह लग बटाय जंच लगे वह दो निलाधार हो अब्रके यहां के जाँ को पो पूर्स नहें जलाया जी फिलिए लखलेटों में कर दिया व्किद कर देना तुरुपोर कोई नहीं है आँ वी और भी एता शर्के गुरा करके हैं तरह लोग गाहों में पंडूं टेवार मनाते हैं। तो उसमें बाद में उतका जो है आयोग का उसमें नएक आयोग का मजिस्टर्ट ने उसमें कहीं दिया कि भाजी रुप से था ये गाहँ वाले लोग समुहित रुप से वहां के वार मना रहते और वो कोई भी नख्लाइट ने थे बलके नेडोस ग्रामेर थे उसमें भी कही दिया जी उसका भी अभी तक कारवाई नहीं हुआ आप आदिवासि समस्या का समाधान तो 22 से हो जाएगी लेकिन सरकार भी ने चाहती कि यह समच्या का समाधान हो क्योंकि नक्सल उन्मुलंग के लिए और वो रुपय पैसा अवंतन होता है प्रती साथ संतों से जिसका ना कोई आडिट होता है जी ना उसको जो है उसका कोई वीगर दिया जा क्या खर्च हो रहा है लेकिन रूक्यादी आइसा करेंगे तो इतना एक बहुत बड़ा स्रोथ जो मिलता है राजय सरकार को बंद हो जाएगा इस्थानी लोगों के जब तक कि वहां के इस्थानी लोग है उनके साथ बैट करके इस समस्या के समाधान के बारे में विचार न महां चुनी हुई राज सरकारे स्वैम नहीं चाहती है कि नकसलवाद का निप्टारा हो उनकी समस्याएं है लो क्योंकि उसकी आड़ में वो अद्योगे घरानों को उनकी जमीने छीन के जो है देने का काम करते हैं और के बंदर बाट करते हैं अगर आपको छोटु भाई व सावा की तरफ से यह प्रस्ताव मिले क्योंकि उनका तो जनादार है नहीं महां चत्तितगड में वह आप बढ़े नेता हैं यहां के निर्विवाद जैसे हेमन सोरें शुभू सोरें जारकंड के हैं तो आप यहां के हैं तो अगर आपको जो है मुखमंत्री पद्र है और आ सब्सक्राइब करेंगे तो आप अपनी पार्टी बना के उनके साथ सायोग ले सकते हैं हम सोरें और चोटुभाई वसावा और आप उनको सायोग दे सकते हैं समाजी तो आप ताकत में आए बिना अपने समाज को कैसे मद्बूत करेंगे सवाल यह है बिल्कुल मद्बूत हो जाएंगे समाज के उनके नहीं तो अब आपके उप्तियाचार समाज पर होता है जमीने छीन ली जाती है कोई पार्टी बनाने से ही समाज एक नहीं हो सकता बिल्के क्योंकि यह समाज को बचाना है तो हम इतनी की बीजिन मत सामाजी समाजको अरक यदे तो कि दूरन बीजिन समाज को चल दोड़नी है अगर आधिवासी नेता हेमन सोरेन शिबू सोरेन महेच भाई वसावा चोटू भाई वसावा या और अन्य छेत्रों के आधिवासी नेता मोहन डेलकर साहब नहीं रहे उनके बेटे हैं वो सब लोग आपको अगर सायोग करें कि आप आगे बढ़ो आप अच्छा काम कर रहे हो आप ही आगे चलके प्रदेश का नेत्रेत करो आधिवासीयों के समस्ते के समधान करो तब तो आपको चुनाओं में जाना पड़ेगा न यहां तो आपको सपोर्ट कर दें जो में नेताओं के मैंने नाम लिए और जब उनको जरूरत बढ़े अपने प्रदेश में एक बड़ा चेरा आधिवासीयों का बुलाने का तो आप वहां भी उनकी मदद करेंगे गिवेंटे वहां प्रदेश करें वहीं देखें पहले मै बिल्नी ने था तो जहां उत्र करदेश में बॅलाए उत्र कदेश गया द्यार बुलाए द्यार गया जहां जहां मुझे बुलाए वहां बहां में जा है नारि परम होगी जी बहुत-बहुत धन्यवाद जै जोहार